हेलो एवरीवन, आज है 28 सितंबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ITC के बारे में। देखिए, ITC के शेयर में जब बाजार गिरावट में था इसने काफी अच्छी रफ्तार पकड़ी। अभी बाजार टूट रहा है लेकिन ITC के शेयर में गिरावट जरूर है, लेकिन उतनी बड़ी गिरावट नहीं है जितनी पूरे बाजार में देखने को मिल रही है। वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि हाल फिलहाल में ITC का शेयर जिस प्राइस पे ट्रेड कर रहा है वहां से खरीदारी के मौके बन भी रहे हैं कि नहीं, और अगर बनेंगे तो कहां पर बनेंगे। वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो ITC का जो शेयर है ये 325 के आसपास ट्रेड कर रहा है और आज भी गिरावट है, 3% की गिरावट है, बड़ी गिरावट है। एक महीने में अगर आप देखो तो अभी भी 3.5% का ग्रोथ है। हम सब जानते हैं कि बाजार में गिरावट थी लेकिन ये दौड़ रहा था। 313 रुपये से ये चला गया था 345 तक। अब टूटना शुरू हुआ है, करेक्शन यहाँ पर जरूर आया है और एक साल में अगर आप देखोगे तो एक साल में यहाँ पर 36% का ग्रोथ है। जब ये शेयर 200 पे था, 220 पे था, मैंने कई सारे वीडियोस बनाए थे। मैंने कहा था कि देखो बढ़िया मौका है बाइंग का। इवन 200 के नीचे भी था, मैंने कहा था कि बढ़िया मौका है, 200 के नीचे तो भैया मौका ही मौका है। और बाद में बहुत बड़ी रफ्तार हमने देखी ज़रूर, और 350 रुपये से टूटा है। बीच में भी अगर आप देखोगे तो थोड़े थोड़े करेक्शन हमें देखने को मिले थे यहाँ पर अगर आप देखो तो, लेकिन ग्रोथ आया था यहाँ पर। देखो मैं मानता हूँ कि अभी भी अगर ITC में करेक्शन आता है तो खरीदारी के मौके ज़रूर बन सकते हैं। और अगर मैं ब्रोकरेज फर्म की बात करूँ तो आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ की तरफ से ITC में खरीदारी की रिकमेंडेशन है, 350 का टारगेट है। इतना ही नहीं, सेंचुरियम ब्रोकिंग की अगर हम बात करें तो भैया इनका तो 424 रुपये का टारगेट है। लेकिन हमेशा एक चीज़ को याद रखना चाहिए कि इसका मतलब ये नहीं है कि आप अभी के अभी जाके खरीद लो। हमें हमेशा ये सोचना चाहिए कि जिस प्राइस पे शेयर ट्रेड कर रहा है वो प्राइस अभी सस्ता है कि नहीं, और अभी ITC में कौन सा लेवल बाइंग के लिए अट्रैक्टिव होगा वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को अंत तक तक जरूर देखेगा। देखिए लार्ज कैप शेयर है, 4 लाख करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है और वॉल्यूम्स अगर आप देखोगे तो भैया 1.5 करोड़ का वॉल्यूम है, अच्छी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं, बड़ी क्वांटिटी में ट्रेड हो रहे हैं। इतना ही नहीं, इनके रेवेन्यू और, और प्रॉफिट दोनों ही शानदार है। इनका अगर हम रेवेन्यू देखें तो 18,500 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू है, जो कि हाईएस्ट रेवेन्यू, अच्छा रेवेन्यू है ये। चाहे पिछले साल से कंपेयर करो या फिर, फिर पिछले क्वार्टर से कंपेयर करो, ग्रोथ है, इंक्रीज है। प्रॉफिट भी अगर आप देखोगे तो 4,400 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट है, जो पिछले क्वार्टर या पिछले साल से काफी अच्छा है, बेहतरीन है और ये बढ़ने वाले हैं इनके रेवेन्यू। क्योंकि देखो कोविड में इनका जो सबसे मेन बिजनेस था, जो सिगरेट और टोबैको का जो सबसे मेन बिजनेस था, वहां पे इनको झटके लगे थे। क्योंकि जाहिर सी बात है जब कोविड में लोगों को सांस लेने में ही दिक्कत हो रही थी तो सिगरेट का कंजम्पशन तो भैया लोग सोच भी नहीं सकते हैं। तो डेफिनेटली वहां पर झटके लगे जरूर थे, लेकिन अभी क्या है कि चीजें बेहतर हो चुकी है।
तो अभी भैया लोग अपनी पुरानी लेकिन बुरी ही सही लेकिन पुरानी आदतों पर लौट ज़रूर रहे हैं। और ITC मेरे हिसाब से इनका मेन बिजनेस भले ही सिगरेट और टोबैको का है, लेकिन मुझे इसका जो सबसे अच्छा बिजनेस पसंद आता है वो आता है एफएमसीजी वाला बिजनेस, वो काफ़ी बेहतरीन है इनका। इसके अलावा स्कूल कॉलेजेस भी खुल रहे हैं, तो डेफिनेटली इनकी जो प्रोडक्ट है, क्लासमेट की जो प्रोडक्ट है इनकी, चाहे वो नोटबुक की बात करें वो भी बेहतर है। और भैया होटल बिजनेस डेफिनेटली काफ़ी धमाका मचा सकते हैं इनके। ITC को लेकर देखा जाए तो भैया कंपनी में अच्छी खासी होल्डिंग है यहाँ पर, डिविडेंड बहुत बेहतरीन पे कर रहा है। अगर मैं आपको यहाँ पर इनकी वेबसाइट पर ले चलूँ ITC की, तो ITC की वेबसाइट में इनकी जो ब्रांड्स है वो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है। चाहे हम आशीर्वाद की बात करें, एफएमसीजी में आशीर्वाद की अगर हम बात करने जाए, या फिर भैया हम बात करने जाए इनके सनफिस्ट की बात करें, बिस्किट्स, कुकी, केक, सनफिस्ट काफ़ी बड़ी प्रोडक्ट है, बेहतरीन प्रोडक्ट है। इसके अलावा बिंगो की भी अगर हम बात करें, बिंगो चिप्स वगैरह की बात करें, वो भी इसी के अंदर इंक्लूडेड है। और भी कई सारी प्रोडक्ट है, आप चाहो तो उनकी वेबसाइट पर जाके चेक कर सकते हो। इतना ही नहीं, जो इनका सबसे अगर बिजनेस की भी अगर हम बात करने जाए ITC को लेकर, तो इनके और भी कई सारे कई सारे बिजनेस है और ये सभी इसी के अंदर इंक्लूडेड है। अभी ITC के जितने भी बिजनेस है वो सभी के सभी बिजनेस इंक्लूडेड है इसी ITC लिमिटेड के अंदर ही। चाहे एफएमसीजी की बात करें, होटल की बात करें, पेपर बोर्ड एंड स्पेशलिटी की बात करें, पैकेजिंग की बात करें, एग्री की बात करें या फिर आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की बात करें, ये सभी बिजनेस यहाँ पर इसी के अंदर इंक्लूडेड है। लेकिन मैनेजमेंट ने यह भी कहा है कि आने वाले दौर में कंपनी डीमर्ज भी हो सकती है और होटल बिजनेस के डीमर्ज होने के चांसेस जो है वो सबसे ज़्यादा है। उसके बाद हो सकता है कि आईटी बिजनेस भी यहाँ से डीमर्ज हो जाए और बाकी बिजनेस धीरे धीरे करके डीमर्ज हो सकते हैं, लेकिन ये बहुत लंबा प्रोसेस है, बहुत लंबा प्रोसेस है, ये बहुत जल्दी कुछ नहीं होने वाला है यहाँ पर। ITC में अगर आप देखोगे तो कंपनी में according to money control user 24% लोग कह रहे हैं कि बेचो, बाकी हर कोई कह रहा है खरीदो। मेरी रिकमेंडेशन यहाँ पर यही है कि अगर है तो रखे रहो यार इसको लॉन्ग टर्म के लिए, डरने वाली बात नहीं है। लेकिन हाँ, खरीदारी करने का जहां तक बात है वो हमेशा देखना चाहिए कौन सा लेवल सस्ता है। अगर डिविडेंड की मैं बात करूं तो ये साल में बेहतरीन डिविडेंड पे करने वाली कंपनी है। इस साल ऑलरेडी दो बार आपको डिविडेंड मिल चुका है, पाँच रुपये पच्चीस पैसे और छह रुपये पच्चीस पैसे का। पिछले साल भी दो बार डिविडेंड पे किया था पाँच रुपये का, फिर बाद में पाँच रुपये पचहत्तर पैसे का। 2020 में भी एक ही बार पे किया था, लेकिन बहुत बड़ा पे किया था, दस रुपये पंद्रह पैसे। तो देखा जाए तो तीन साल में तैंतीस रुपये तक का डिविडेंड ये ऑलरेडी पे कर चुका है और डेफिनेटली शेयर प्राइस में भी ग्रोथ है और आगे भी ये अच्छा डिविडेंड लगातार पे करता रहेगा। रेवेन्यू में बढ़िया जंप है और ये अभी और बढ़ने वाले हैं, इनके रेवेन्यू और ज़्यादा बढ़ने वाले हैं। यहाँ पर प्रॉफिट भी आप देखो तो प्रॉफिट में भी बढ़िया जंप है और अभी आने वाले दिनों में और बढ़ने वाले हैं। एफएमसीजी में खास करके कंपनी जो है वो नई नई प्रोडक्ट लॉन्च करती जा रही है।
और इनका नेटवर्क इतना स्ट्रांग है कि इनकी जो प्रोडक्ट है उनका कंजम्पशन और इवन शेल्फ में अगर आप देखोगे तो बड़े मॉल से लेकर छोटे दुकानों तक आपको इनकी प्रोडक्ट जो है वो देखने को मिल जाती है। ITC में देखो तो खरीदारी करने का सही मौका है, शायद ओवरबोर्ड जोन में नहीं, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है। 27 का पी है, सेक्टर पी 53 का है। इतनी तेजी के बावजूद भी कह सकते हैं कि महंगा नहीं है, सस्ता है। 94% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो यहाँ पर, ठीक है। और होल्डिंग की अगर हम बात करें, शेयर होल्डिंग की बात करने जाए तो प्रमोटर के पास यहाँ पर कुछ नहीं, कोई प्रमोटर नहीं, लेकिन म्यूचुअल फंड्स, बड़े इंस्टीट्यूशन और एफआई के पास बहुत बड़ी क्वांटिटी है। 10% की होल्डिंग म्यूचुअल फंड के पास है, 32.82% डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास है, 12.68 एफआईएस और रिटेल्स और अदर्स की मिलाकर 44.50% की होल्डिंग है। उसमें से भी जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं उनके पास सिर्फ 11.70% की होल्डिंग है। अभी के लिए ITC पसंद है मुझे, डेफिनेटली पसंद है। मैं लॉन्ग टर्म के इसको रिकमेंड करूंगा। जब ये मार्केट का जोकर हुआ करता था, दो सौ रुपये से भी कम कीमत पर था, भाग ही नहीं रहा था, तब से मैंने कहा है कि यहाँ पर रखे रहो, मार्केट का जोकर ज़रूर है, लेकिन बहुत जल्दी ये इक्का बनने वाला है। और अभी भी मैं, मैं अपने उसी स्टेटमेंट पर कायम हूँ। खरीदारी करी है, बने रहो। फ्रेश बाइंग की जहाँ तक बात है, अगर ये आपको तीन सौ दस, तीन सौ रुपए के आसपास मिलेगा, खरीदारी के बढ़िया मौके वहां पर बन सकते हैं। लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए कई सारे इवेंट्स फ्यूचर में यहाँ पर हो सकती है। इनके कई सारे बिजनेस अभी एक ही रूफ में है, तो आने वाले दौर में ये जो बिजनेसेस है वो डीमर्ज होते नजर आ सकते हैं। मैनेजमेंट भी कई बार इसके बारे में बात कर चुका है और जिस दिन ऐसा हो जाएगा डेफिनेटली बहुत बड़ा धमाका यहाँ पर आपको देखने को मिल सकता है। कंपनी प्रॉफिट में है, लॉस में नहीं है, अच्छे खासे प्रॉफिट में है, अच्छी प्रोडक्ट है इनकी और अच्छा खासा कह सकते हैं कि इनका नेटवर्क भी है। तो बने रहिए ITC में, खरीदारी की है तो फ्रेश बाइंग की जहां तक बात है, मैं हमेशा लॉन्ग टर्म के लिए इसको रिकमेंड करूंगा। अगर यहां से गिरावट आती है, तीन सौ के आसपास मिलता है, डेफिनेटली मौके बन सकते हैं। वीडियो को यहीं पर एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और ITC लिमिटेड के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.